नमस्कार दोस्तों, Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज बात करते हैं कि कंपनी की जो इंडिया में एक मोनोपोली कंपनी है और आज इसके अंदर तो समझिए इसके ड्राइवर ने एकदम से मतलब ब्रेक लगाना ही इसमें भूल गया, समझ गया, एकदम ये स्पीड में गया और कुछ दिन से इसके अंदर मोमेंटम बना हुआ है और इंडियन रेलवे का मोनोपोली स्टॉक है, यानी कि इस स्टॉक को चुनौती देने वाला मार्केट में और दूसरी कोई कंपनी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ I R C T C की। एकदम मैड बुल जैसा सिचुएशन बना हुआ है, क्या जबरदस्त वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया हुआ है और हर एक पैरामीटर पर जबरदस्त इसके अंदर स्टैंड दिख रहा है। आप इसमें शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए रेलवे स्टॉक सब का सब बेहतर है और उसमें ये फाइनेस्ट स्टॉक है। आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए भी प्ले कर सकते हैं दोस्तों, आने वाले दस साल पंद्रह साल के लिए रख सकते हैं और शॉर्ट टर्म में स्विंग ट्रेड करने का बेहतरीन आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है। चलिए मैं आपको चार्ट पर समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए ये आपको मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूं कि मैंने ये डे टाइम फ्रेम लगा के रखा हुआ है और ये जो सेटअप लगा हुआ है ये सेटअप है थ्री ई एम ए, यानी तीन लॉन्ग डिस्टेंस की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस। ये जो ग्रीन वाली लाइन है दोस्तों ये टू हंड्रेड डेज की ई एम ए है, येलो वाली लाइन जो है वन हंड्रेड फिफ्टी डेज की है और रेड वाली जो लाइन है हंड्रेड डेज की मूविंग एवरेज है। ये तीनों लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस मानी जाती है जो कि डिसीजन लेने में हेल्प करती है, ठीक है। और साथ में नीचे का ये जो दिख रहे होंगे ये है आर एस आई का सेटअप हमने लगा के रखा हुआ है। तो ये पूरा सेटअप क्या हो गया, three E M A plus R S I best setup हो गया मेरा। आज के दिन का आर एस आई देखेंगे तो अस्सी से ऊपर क्रॉस कर गया है दोस्तों, क्या जबरदस्त मोमेंटम शो कर रहा है। और नीचे वाला जो देखेंगे ये वॉल्यूम का कैंडल है और आप देख सकते हैं पिछले कुछ दिनों का वॉल्यूम, इसलिए बोला जाता है कि जो स्टॉक कंसोलिडेट करके जब ब्रेकआउट देती है तो बहुत ही ज्यादा सक्सेस रहता है ये ब्रेकआउट। अब कैसे ब्रेकआउट दिया है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये वॉल्यूम कैंडल देख लिए, आर एस आई देख लिए और आज का ये लॉन्ग कैंडल आपने देख लिया, एक लॉन्ग मोरोबोजू टाइप का कैंडल बनाया हुआ है और ये बावन वीक हाई पर आज के दिन जाकर प्राइस क्लोज हुआ है। किस तरह का मोमेंटम है, बावन वीक हाई होने का क्या इंपॉर्टेंस है, आप अच्छे से शेयर मार्केट में समझ रहे होंगे। आप देखिए पिछले कुछ में स्टॉक ने एक ही पॉइंट पर अपना बार बार लो बनाया, ठीक है, यहां से गया, कंसोलिडेट किया धीरे धीरे और इस पीरियड में छह सौ चालीस के आसपास इसने अपना लो बनाया। ये बार बार रेजिस्टेंट इस स्टॉक पे फेस कर रहा था जो कि है सात सौ साठ का जोन। इनिशियली हम यहीं से ब्रेक करके आ गए थे टाइम में बहुत पहले। देखिए यहाँ पर गया, इधर गया, नहीं कर पाया, यहाँ पर जाकर रुका और रुकने के बाद फिर यहाँ से ब्रेकआउट दिया है। अब ये पॉइंट जो है दोस्तों आठ सौ से सात सौ साठ के बीच में ये जबरदस्त सपोर्ट का काम करने वाला है, आने वाले वक्त में जबरदस्त सपोर्ट का काम करने वाला है। अब क्या सिचुएशन यहाँ पर हो रही है, देखिए कि ये पॉइंट जो है, ये कैंडल का जो पॉइंट है दोस्तों, यही अब इसका सपोर्ट का काम करेगा। अब चूंकि ये आज ही के दिन चौदह परसेंट की इसके अंदर तेजी रहा, जो कमजोर या शॉर्ट टर्म के लिए या डे ट्रेडर है वो तो यहाँ पर थोड़ा सा भी रेड कैंडल कंसोलिडेट बनता हुआ दिखेगा, वो आपको निकल जाएंगे। लेकिन अब यहाँ पर आपको पोजीशन आपको इसी पीरियड में बनाना है, ठीक है। इस पीरियड में अब ये कंसोलिडेट करे, जैसे कि आप देखेंगे कि जब ये ऊपर हाई बनाता फिर जाता और फिर कंसोलिडेट करके निकले, जैसे यहाँ पर कंसोलिडेट करके निकला तो यहाँ पर एक दो रेड कैंडल जैसे आपको एक दिन बने, यानी कि कुलअप हो जो ये चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट की तेजी है, तो आपको बिना डरे यहीं पर अपना पोजीशन बनाना है और इसको तीन चार महीने तक के लिए लॉन्ग लेकर जा सकते हैं, या अपने रिस्क रिवार्ड को या अपना कितना परसेंट का आप टारगेट लेकर चल रहा है उसके लेकर जा सकते हैं। मेरे हिसाब से पहला टारगेट जो है एक हजार का है, इसका पहला टारगेट जो है एक हजार का है। मैं आपको थोड़ा सा आपको टाइम जोन में पीछे लेकर चलूंगा और मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा कि वीकली टाइम फ्रेम पर कि किस तरह का सिचुएशन इसमें है। देखिए वीक टाइम फ्रेम पर मैं लेके आ गया हूं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। जब आप जब आप टेस्ट करते हैं अपना सेटअप को, जब आप अपना जो भी सेटअप आप फॉलो करते हो तो डिफरेंट टाइम होराइजन में जाकर चेक करने की कोशिश कीजिए। जब वीकली टाइम फ्रेम पर आप देख रहे हैं तो दोस्तों यही जो पॉइंट मैंने आपको बताया था, देखिए यही इसका रेसिस्टेंट बन रहा था बार बार और यहां से ब्रेकआउट करके निकल गया है। अब क्या होगा, क्योंकि अब इसको ब्रेकआउट करना है इसको, तो इस तरह से नहीं जाएगा एकदम से, यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा, यानी कि एक दो कैंडल हो सकता है कि यहाँ पर छोटा छोटा रेड बनता हुआ नजर आए और फिर जाएगा। तो पहला टारगेट एक हजार का, दूसरा टारगेट मेरा ऑल टाइम इसका हाई का है दोस्तों, सेकंड टारगेट यह है। लेकिन ये एक ही बार है कि एक ही बार सेकंड टारगेट नहीं जाएगा, तो पहले टारगेट के पास फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक कर लें और एस एल जो रहेगा आप अब बाइंग प्राइस के पास लगा दें और सेकंड टारगेट के लिए लेकर जाएं। और अगर इन्वेस्टर है लॉन्ग टर्म के लिए तो बेहिचक आप बैठे रहें, जहां पर आपको लगे कि अब आपको निकल जाना चाहिए, अब आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए तब करें। लेकिन मेरा आपको सजेशन रहेगा कि दस साल के लिए इस स्टॉक को आप होल्ड करें, बहुत अच्छी बेनिफिट आपको मिलता हुआ नजर आएगा दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो पसंद है तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.